बुलंसर भारत के उत्तर प्रदिस राज्य का एक जीला है या उच जीले का मुक्याले भी है बुलंसर प्राची नाम बरंथा इसका इतिहास लगभग 12 सवर्स पुराना है यह दिल्ली राष्टी राजधानी छेत्र NCR का हिस्सा है बुलंसर दिल्ली से महज 64 किलोमीटर की बुलंसर भारत में उत्तर प्रदिस राज्य के ठीक पस्चिम में इस्तित है पुर्व में गंगा नदी वो पस्चिम में यम्ना नदी इस्तित है इसकी सीमा बनाती है बुलंसर के उत्तर में मेरट तथा दच्छिड में अलिगर मौजूद है पस्चिम में राजस्थान रा अधिकाल में बरन नाम से जाना जाता था इसी कारण प्रसिद इतिहासकार जियाउद्दीन को जियाउद्दीन पर नि कहा जाता है बुलन सहर का पुराना नाम वह उपनाम अहार छेत्र भी है बुलन सहर के स्थापना अहिबरन नाम के राजा ने के थी बुलन सहर पर उन्हों सुरच्छा के लिए नहर का निर्मार भी था जिसमें इस उपर कोट के पास की बहती हुई काली नदी के जल से इसे भरा जाता है बुलन सहर का इतिहास बारा सो वर्स पुराना है तब इसे बरन के नाम से जाना जाता था यहां अही बरन नाम के एक साखसक ने बरन नाम का कीला बनाया था जिसके बाद उसने अपनी राजधानी बरन सहर के नाम से इस्थापित की बाद में इस सहर का नाम बदल कर बुलन सहर हो गया बुलन सहर एक उच्छ भूमी परिस्तित था इसलिए इसे उच्छ सहर के रूप में जाना जाता था मुगल काल के दौरान फार्सी भासा में सहर को बुलन सहर नाम मिला जिसकी फार्सी का मतलब होता है हाई टेक सिटी इस काल में बुलन सहर में राजा अहिबरन के वनसच यहां कई वर्सों तक राज किये उन्ही में से एक राजा अनुप राव ने भी बुलन सहर पर सासन किया उन्होंने अनुप सहर नामक सहर बसाया राजा अनुप राय की सिकारगाह आज सिकारपुर नगर में रूप में प्रसिद्ध है मुगल काल के अंत और प्रिटीस काल के उद्रो समय में जनपद में ही मालागड रियासत छतारी रियासत वर दानूपुर रियासत की भी इस्थापना हो चुकी थी जिनके आवसेश आज भी जनपद में मौजूद है दानपूर रियासत का नबाब जलील खान था तथा छटारी रियासत ब्रिटीस परस्त रही भारत के सौतनतता संग्राम के समय बुलन सहर के कई सौतनतता सनानियों ने अंग्रेजों के सामराज के खिलाप महतपूर योगदान दिया 1857 इस भी में प्रथम सौतनतता संग्राम के दोरान सौतनतता संग्राम का पहला मोर्चा भुलन सहर जीले के बहादुर राश्टरवादी ने लगाए था भुलन सहर जीले के दादरी और सिकंद्राबाद छेतर से उत्तपन गुर्जर के योद्धा कबीले ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और विभिन इमारतों जैसे टेली ग्राफ का रियाले निरच्छर भंगले को नश्ट कर दिया था जो भारत में ब्रिटिस सासक का प्रतीक थे इसके बाद विभिन ने सरकारी संपत्ती को लूट लिया गया था और आग लगा दी गई थी सहर में काला आम नाम का चौराहा जंग आजादी का मुख्य गवा है जहां 1857 क्रांती के दोरान अंग्रेजों का विरोध करने वाले को पकड़ पकड़ कर मौट के घात उतार दिया जाता था जो लोग ब्रिटिस राज के खिलाफ आवाज उठाते थे उन्हें चौराहे पर स्थित एक आम के पेड़ पर लटका कर उन्हें फासी ते दी जाती थी समय के साथ यह जगह कतले आम चौक बाद में काला आम के नाम से जाना जाने लगा और आजादी के बाद लोगों ने सरे आम कतल के गवा रहे इस पेड़ को कटवा दिया काला आम पर बना सहीद इसमार वर्ष 1857 से 1947 के दोरान काला आम कतल गाह बना रहा है इस दोरान हजारों करांतिकारी को यह फासी दी गई है बुलंद सहर का प्रमुक नगर अनुप सहर बुगरासी औरंगाबाद खुर्जा पहासू स्याना खानपूर डिबाई सिकंद्राबाद जहांगीराबाद वसिकार बुलंद सहर सडक मार्ग द्वारा भारत के कई प्रमुक सहरों से जुड़ा हुआ है दिल्ली गास्याबाद मेरट पलवल फारीदाबाद मांसेर जैपूर पैरिफेलर एक्सपेक्स्वे द्वारा और आगरा अलिगड कानपूर नेशनल हाइवे 191 द्वारा सहरों के प्रम जे गेहूं चेना मक्का जो जौर बाजरा का पास एवं गन्ना आम आदी है बुगरासी में आम के बाग बीदेवसों तक मसहूर है सूत कातने कपड़े बनाने का काम जहांगिराबाद में बरतनों का काम खुर्जा लकड़ी का काम बुलंद सहर सिकार पूर में होता है नगर बुलंसहर में पानी के हैंड़ बनाने की जहां है खुर्जा बंसहर नगर में कई नामी आयरवेदिक चिकष्चट्च भी रहे हैं खुर्जा चीनी मटी काम बिजली के लिए भी विविन उपकर बनाए और पहचानना जाता है आपको अच्छा लगे तो लाइक करे अ एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई